हेलो फ्रेंड्स, आज इस Video Me मैं यह बताने वाला हूं कि अगर आप अपना Voter ID Card बनवाना चाहते हैं तो आप अब खुद से अपने स्मार्ट Mobile से आप अपना Voter ID Card बनवा सकते हैं। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर से वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे न्यू यूज़र इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप न्यू यूज़र पे क्लिक करके एक यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं नहीं बनाने के लिए तो आप यहाँ से स्किप लॉगिन के ऊपर क्लिक करके डायरेक्ट आप नेक्स्ट पेज के ऊपर आ जाएंगे। तो चलिए अब मैं यहाँ पे स्किप लॉगिन के ऊपर क्लिक कर दे रहा हूँ। अब यहाँ से आपको गॉट it के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ऐसा इसका एप्लीकेशन का मेन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक फॉर्म्स का एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पे वोटर सर्विस के बहुत सारे ऑप्शन हैं, आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे अपना नेम देना है। इसके बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप let's start के ऊपर क्लिक कर दें। तो अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि are you apply for the voter ID card first time, तो आपको यस के ऊपर क्लिक कर देना है क्योंकि आप पहली बार अपना Voter ID Card बनवा रहे हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है are you citizen of India, तो आपको यस कर देना है। अब आपको यहाँ पे अपना स्टेट चूज करना है कि आप किस स्टेट से बिलोंग्स करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ देना है और <clears throat> डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए आप कौन सा डॉक्यूमेंट्स देना चाहते हैं आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है।
टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन नज़र आएंगे। Aadhaar card, birth certificate, Indian passport, PAN card, जो भी आप देना चाहते हैं तो यहाँ से आप दे सकते हैं। इसके बाद आप अगर इस डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना चाहते हैं तो अपलोड पे क्लिक करेंगे, या डिजी लॉकर के अंदर है तो आप वहाँ से डायरेक्ट एक्सपोर्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड के ऊपर क्लिक करना है और वो आपके आधार कार्ड का जो भी फ़ोटो होगा उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो आप डायरेक्ट एल्बम में जाएंगे, जहाँ भी आपकी फाइल्स होंगी उसको वहाँ से इंपोर्ट करके अपलोड कर देना है। इसको आप अपने फिंगर की मदद से क्रॉप कर सकते हैं, छोटा बड़ा जो भी हो आप करेक्ट साइज़ देख के यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड ऑलरेडी अटैच हो गया है। इसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे अपना एक पिक्चर अपलोड करना है। जो पिक्चर आप अपलोड करेंगे सेम पिक्चर आपके आधार कार्ड पे आएगा। तो अब यहाँ पे आपको पिक्चर अपलोड करने के लिए आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं इस फ्रेम में। इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट जेंडर को चूज करना है, मेल, फीमेल या अदर। इसके बाद आपको आपका अपना फुल एड्रेस को यहाँ पे इंटर करना है। आपका नाम क्या है, सरनेम क्या है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। तो चलिए हम अपना नाम यहाँ पे इंटर करते हैं। इसके बाद आपको नीचे सिर्फ टैप करना है तो ऑटोमेटिक वो आपके लोकल लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब कि हिंदी में आ जाएगा। लेकिन अगर हिंदी में कोई भी स्पेलिंग गलती होता है तो आपको गूगल हिंदी इनपुट को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए हमने सरनेम भी दे दिया है। अब हम अपना मोबाइल नंबर को देंगे। इसके बाद अपना ईमेल आईडी दे दें। अब आपसे ये पूछा जा रहा है डिसेबिलिटी इफ़ एनी ऑप्शनल, अगर आपके अंदर कोई डिसेबिलिटी है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ अगर कुछ भी नहीं है तो आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपसे आपके रिलेटिव के नेम पूछा जा रहा है तो आप यहाँ अपने रिश्तेदार का नाम दे सकते हैं।
चाहे आप अपने फादर, मदर, ब्रदर जिसका भी आप नाम यहाँ पे देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। और रिश्तेदार का नाम के नीचे आपको सिंपली टैप करना है, ऑटोमेटिक हिंदी लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन अगर हिंदी नेम में कोई भी स्पेलिंग्स गलत होती है तो आपको गूगल प्ले स्टोर से गूगल हिंदी इनपुट एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसको यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद आपको जो भी आपने ऊपर नाम दिया है उसके रिलेशन क्या है आपको यहाँ पे मेंशन करना है। अगर आपने फादर का नाम दिया है तो फादर सेलेक्ट करेंगे। अब आपको यहाँ पे अपना एड्रेस को इंटर करना है, आपका हाउस नंबर क्या है, स्ट्रीट नंबर क्या है, आपके सिटी और शहर या गांव जो भी है आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। इसके बाद आप post office, pin code, area type आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आप किधर से बिलोंग करते हैं, शहर या गांव, यहाँ से सिटी, टाउन, विलेज जो भी जहाँ भी आप रहते हैं सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे असेंबली पूछा जाएगा, किस असेंबली में है, डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा, सबको आपको सिलेक्ट करके इंटर कर लेना है। यहाँ से एड्रेस प्रूफ के लिए आपसे टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है कि आप क्या देना चाहते हैं एड्रेस प्रूफ के लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, इंडियन पासपोर्ट, ड्राइवरी लाइसेंस, जो भी आप देना चाहते हैं यहाँ से दे सकते हैं। तो चलिए मैं इंडियन पासपोर्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। इसके बाद इसको अपलोड करेंगे। अगर ये आप डिजी लॉकर की मदद लेना चाहते हैं तो इसके ऊपर आपको सिलेक्ट करना होगा, लेकिन अगर आप अपलोड करते हैं तो अपलोड के ऊपर क्लिक करके अपलोड करेंगे। यहाँ से इस पिक्चर को आप क्रॉप कर सकते हैं अपने फिंगर की मदद से। अच्छी तरह से इसको सिलेक्ट कर लें। इसके बाद आपको क्रॉप कर देंगे, ऑटोमेटिक फाइल अटैच हो जाएगी। तो यहाँ पे मेरी फाइल अटैच्ड हो गई है। इसके बाद हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब आपसे यहाँ पे जनरल डिक्लेरेशन का एक फॉर्म आ गया है। आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप कब से इंडिया में हैं, तो सिंपली आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट के ऊपर अपना नाम देंगे और किस जगह पे आप रहते हैं उस जगह का आपको नीचे नेम देना है। जहाँ से भी आप अपना Voter ID Card बनवा रहे हैं उस जगह का आपको नाम दे देना है, चाहे स्टेट का नाम दे देना है। इसके बाद आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है।
अब आपके सामने एक प्रीव्यू का पेज ओपन हो जाएगा। आपको अच्छी तरह से चेक कर लेना है कि जो भी डाटा आपने इंटर किया है वो बिल्कुल सही है या नहीं। जैसे कि आप अपना नाम, date of birth, mobile number और एड्रेस आपको बिल्कुल अच्छी तरह से चेक कर लेना है कि जो भी आपने अपना एड्रेस दिया है बिल्कुल सही है या नहीं। इसके बाद आपको अच्छी तरह से एक बार पढ़ के नीचे एक ऑप्शन आएगा कंफर्म का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है अगर बिल्कुल आपका डाटा सही है तो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा application has been submitted successfully. इसके बाद हमको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिला हुआ है जो कि हम यहाँ पे स्क्रीनशॉट या कहीं नोट करके रख लेंगे कि हमारे एप्लीकेशन का अभी स्टेटस कहाँ पे है। इसको हमको चेक करने के लिए इस रेफरेंस की नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम ओके पे कर क्लिक कर देते हैं और अब आपको बताते हैं कि कैसे हम चेक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक। अब यहाँ पे अपना इंटर रेफरेंस आईडी, जो भी वहाँ पे रेफरेंस नंबर मिला होगा उसको हम यहाँ पे इंटर करेंगे और इसके बाद ट्रैक स्टेटस के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ ट्रैक स्टेटस में यहाँ पे नेम बता रहा है, यहाँ पे सबमिटेड हो गया है। इसके बाद बीएलओ अपॉइंटमेंट होगा, फील्ड वेरीफाइड होगा, इसके बाद एक्सेप्टेड या रिजेक्टेड होगा। अगर एक्सेप्टेड हो जाता है तो दो या तीन महीने के अंदर आपके घर पे Voter I'd Card पहुंच जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको आपके मोबाइल नंबर पे या ईमेल आईडी पे एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा और दो या तीन महीने के अंदर आपके घर पे स्पीड पोस्ट के थ्रू आपका Voter I'd Card आपके घर पे पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो Please Like करें, Comment करें और Share करना तो बिल्कुल नहीं भूलें और मेरे चैनल को Please सब्सक्राइब करें। Thank you so much.